आज हम बात करेंगे Drilling machine के बारे में। Drilling machine क्या है, यह कैसे कार्य करती है और इसकी कंस्ट्रक्शन डिटेल के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले आती है Drilling machine क्या है। ड्रिल के द्वारा किसी भी मेटल के अंदर सुराख करने के लिए जिस भी मशीन का प्रयोग किया जाता है उसे कहते हैं Drilling machine. आगे आते हैं इसकी कंस्ट्रक्शन डिटेल। सबसे पहले आता है इसका बेस। जो ये बेस होता है Drilling machine का, ये कास्ट आयरन का बनाया जाता है क्योंकि इसकी हाई कंप्रेसिव स्ट्रेंथ होती है और गुड वियर रेजिस्टेंस होती है इसकी, इसलिए इसको कास्ट आयरन का बनाया जाता है ताकि ये पूरी जो मशीन की असेंबली होती है इसको सपोर्ट प्रदान कर सके और जो इसके अंदर पूरी मशीन के अंदर वर्किंग के दौरान जो भी वाइब्रेशन होती है उसको एब्जॉर्ब कर सके ये बेस। उसके बाद आता है पिलर। जो ये पिलर है ये बेस के ऊपर फिट किया जाता है। जो ये पिलर है ये बेस के बिल्कुल मिडल में लगाया जाता है, मिडल में। और ये पिलर को सपोर्ट, जो ये पिलर है हमारा, ये मोटर, इस मोटर को और इस स्पिंडल को, इनको सपोर्ट कैसे प्रदान करता है वो मैं आपको बताऊंगा। इसके ये बीच में होती है स्वाइवल बेस, ये आपका होता है स्वाइवल टेबल बीच में। जो ये स्वाइवल टेबल है आपकी, ये अप और डाउन जा सकती है। इस पिलर के ऊपर जो ये आपका पिलर है, हम इस स्वाइवल टेबल को रोटेशनल एंगल पर कहीं भी रिक्वायरमेंट के हिसाब से कहीं भी सेट कर सकते हैं। जैसी भी वर्क के हिसाब से आपको रिक्वायरमेंट है, आप इस भी इस टेबल को कहीं भी आप इसको सेट कर सकते हो। आप इसको किसी भी एंगल पे रोटेट कर सकते हो। उसके बाद उसके बाद आती है जो ये आपका ये पिलर है, इसके एक साइड तो मोटर लगी होती है और इस मोटर के अंदर ये शाफ्ट होती है। एक साइड ये आपकी मोटर है, मोटर में क्या लगी है, शाफ्ट। जो ये शाफ्ट कनेक्ट होती है वो किसके साथ कनेक्ट है, स्टेप पुली के साथ। अब मैं आपको बताऊंगा जो ये स्टेप पुली क्या होती है। जिसके अं-, जिस, जिस पुली के अंदर ये ऐसे स्टेप कटे होते हैं, ये कटे हैं ना, छोटा बड़ा छोटा, ऐसे छोटा से बड़ा उससे बड़ा, फिर ये स्टेप कटे होते हैं उसको बोलते हैं स्टेप पुली। ताकि हम किसी भी रोटेशन, रोटेशनल मोशन को इंक्रीज या डिक्रीज कर सकें, उसलिए ये स्टेप बनाए जाते हैं। और ये जो आपकी स्टेप पुली है ये एक, एक शाफ्ट के साथ, इस मोटर के साथ कनेक्ट होती है। इसके दूसरी तरफ होता है स्पिंडल अरेंजमेंट, दूसरी तरफ इसका है, ये आपकी स्पिंडल अरेंजमेंट है। जो ये स्पिंडल अरेंजमेंट होती है वो पिलर के साथ कनेक्ट होती है।
इस स्पिंडल अरेंजमेंट के अंदर जो स्पिंडल हेड बना हुआ है, इसके अंदर स्पिंडल लगा होता है। ये स्पिंडल लगा हुआ है। इस स्पिंडल हेड के अंदर जो ये हेड है, ये स्पिंडल लगा होता है और इस स्पिंडल हेड के ऊपर एक पुली लगी होती है, जिसको स्टेप पुली बोलते हैं। ये ये जो दोनों पुलियाँ होती हैं, ये एक दूसरे के विपरीत होती हैं। अगर आपकी ये उल्टी है तो आपकी ये सीधी होगी, अगर ये आपकी सीधी है तो आपकी ये उल्टी होगी पुली। ये दोनों अपोजिट डायरेक्शन में एक दूसरे के बनी होती हैं। ये दोनों जो स्टेप पुली हैं, ये वेलोसिटी रेशो को लेने के काम आती है। किसके काम आती है दोनों पुलियाँ? वेलोसिटी रेशो लेने के काम आती हैं। ये मोशन को चेंज करने के काम आती हैं। जैसी आपकी रिक्वायरमेंट है, according to requirement this is change the velocity and motion. आगे आता है आपका चक। स्पिंडल के नीचे ये आपका स्पिंडल है, इस स्पिंडल के नीचे ये चक लगा होता है। चक के अंदर जो चक का कार्य होता है वो एक रिवॉल्विंग कटर को होल्ड करने का काम करता है। अच्छी तरह से टाइट करके पकड़ कर रखता है इसको। इस चक के अंदर एक ड्रिल बिट लगी होती है। चक को चक की जो ये चक होता है, इस चक को की की से इसकी एक चाबी होती है, चाबी के हिसाब से इसको टाइट करते हैं और इसको लूज करते हैं। और इसमें जब भी आप इसके अंदर कोई भी ड्रिल पकड़ोगे, ड्रिल पकड़ के आप इसमें काम करोगे तो ये ड्रिलिंग का काम करता है। उसके बाद जो ये आपकी स्टेप पुली होती है, इनके ऊपर एक बेल्ट चढ़ी होती है। Motion transmit one shaft to another shaft के अंदर मोशन ट्रांसमिट करने के लिए इसके ऊपर एक बेल्ट लगी होती है, जिस बेल्ट को बोलते हैं वी बेल्ट। ये आपकी फ्लैट बेल्ट भी हो सकती है, ये आपकी we we belt भी हो सकती है। जो आपकी जो ये वी बेल्ट है, ये वी शेप की होती है। वी बेल्ट क्यों ज़्यादातर यूज की जाती है? क्योंकि ये सफिशियंट होती है मोशन को ट्रांसमिट करने के लिए। पावर का लॉस इसमें कम होता है, फ्लैट बेल्ट के अंदर पावर लॉसेज ज़्यादा होते हैं। आगे आगे हम बात करेंगे ये स्पिंडल अरेंजमेंट की। अब हमने अभी इसके सभी पार्ट्स पढ़ लिए। सबसे पहले हमने पढ़ा इसका बेस, बेस कास्ट आयरन का बना होता है। ये, इसको ये फाउंडेशन बेसिक बेस की फाउंडेशन की जाती है और इसके ऊपर लगा होता है पिलर। पिलर पिलर होता है बेस के मिडल में फिट होता है पिलर। एक साइड मोटर लगी होती है, दूसरी साइड क्या लगा होता है, स्पिंडल अरेंजमेंट लगी होती है। जो मोटर के अंदर जो ये रोड होती है मोटर की, इसके ऊपर पुली लगी होती है और स्पिंडल के जो स्पिंडल अरेंजमेंट के ऊपर भी पुली लगी होती है। ये दोनों एक दूसरे के विपरीत अपोजिट होती हैं पुली। मोशन ट्रांसमिशन ट्रांसमिट करने के लिए इनके ऊपर एक बेल्ट लगी होती है, इसको बोलते हैं, ये है आपकी वी बेल्ट, वी शेप की है।
और इसके ऊपर लगा होता है कि हैंड व्हील। ये हैंड व्हील का क्या काम है? हैंड व्हील इसको आपके चक को, स्पिंडल को अप डाउन करने का काम करता है हैंड व्हील। जैसे ही आप इस व्हील को रोटेट करोगे तो आपका ये नीचे, अगर आप यहाँ कुछ काम कर रहे हो तो वर्क के ऊपर आपका जो ये बिट है वो क्या करेगा, वो आपने जो होल करना है किसी भी उसके अंदर, किसी भी पार्ट्स के अंदर अगर आपने होल करना है तो आप इसको डाउन करोगे, व्हील को रोटेट करोगे तो ये ड्रिल आपका जब रिवॉल्व करेगा तो इसमें कटाई कर देगा। जिस भी साइज़ की आपकी बिट है उसी साइज़ का आप इसके अंदर ड्रिल कर सकते हो। अब मैं आपको बताऊंगा जो आपका ये जो अरेंजमेंट है स्पिंडल की वो कैसे काम करती है। स्पिंडल के अरेंजमेंट के लिए मैंने आपका ये बनाया है, जो इंटरनल मैकेनिज्म होता है स्पिंडल का, जो ये स्पिंडल अरेंजमेंट है, यहाँ तो सिर्फ मोटर लगी है आपकी, तो यहाँ पे, यहाँ पे जो आपका अरेंजमेंट है वो कैसे कार्य करेगा। अब इसके अंदर क्या होता है, एक रैक लग, रैक बना होता है ऐसे, इसको क्या बोलेंगे, ऐसे एक रैक बना होता है। रैक के ऊपर एक पिनियन होता है, पिनियन के ऊपर ये व्हील लगा हुआ है। देखो ये आपका पिनियन है, इस पिनियन के ऊपर ये व्हील लगा हुआ है, इसको हैंड व्हील बोलते हैं। जैसे ही आप हैंड व्हील को रोटेट करोगे तो आपका ये क्या करेगा, ये आपका रैक है ना, अप डाउन मूव करेगा। रैक क्या काम करेगा, अप डाउन मूव करेगा। और यहाँ आपका चक लगा हुआ है, चक के अंदर आपकी बीट है और आपकी, आपने जो कार्य करना है वहाँ आपका ड्रिल हो जाएगा जब आप इसको फीड दोगे। ठीक है, तो आज का यही टॉपिक था drilling machine. अच्छे से आपको समझ आया होगा। धन्यवाद।